Hello guys, welcome back to this channel. Guys, if you are new here, consider subscribing and press the bell icon to get notified every time. इस वीडियो के अंदर आप लोगों को मैं बताने जा रहा हूँ trident Limited के बारे में। एक छोटा सा शेयर है जिसके अंदर बहुत बड़ी दम है। आपको पता होगा, मैंने बताया था लास्ट के कुछ वीडियोस में, तीन दिन के अंदर, मात्र तीन दिन के अंदर 78% तक की तेजी दिखाया इसने। और आपको आगे मैं कुछ और फंडामेंटल्स बताऊंगा। सबसे पहले हम लोग फ्राइडे के दिन की सिचुएशन को अगर देखें तो 14.50 उससे पहले वाले दिन की क्लोजिंग प्राइस और उससे 25 पैसे नीचे आके डाउन गैप डाउन ओपनिंग होती है यहाँ पे। 14.25 की ओपन प्राइस के बाद 13.40 का लो बनाता है और 15.00 का हाई भी बनाता। लोअर सर्किट एंड 13.05 का लगा था, अपर सर्किट एंड 15.95 का लगा था। और आप देखें तो एनएसई के ऊपर जो टोटल वॉल्यूम ट्रेड हुआ है 83.6 मिलियन, यानी eight crore thirty six lakh sixty thousand seven hundred ninety two, और 14.60 के ऊपर ये क्लोज होता है, जो कि 0.69% ऊपर है अपने लास्ट क्लोजिंग प्राइस के रेस्पेक्ट में। बीएसई पे अगर आप देखें तो टोटल जो वॉल्यूम ट्रेड हुआ है 14.4 मिलियन, यानी one crore forty four lakh eighty seven thousand eight hundred thirty. और इसके अलावा अगर आप देखें तो मार्केट कैप यहाँ पे निकल के आ रही है 7,440.10 करोड़। डिलीवरी परसेंट आपको बताना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले रिटर्न परसेंट देखें तो ईयर टिल डेट में 47.47% का रिटर्न, एक हफ्ते के अंदर 35.81%, महीने भर के अंदर 43.84%, तीन महीने के अंदर 89.61%, सिक्स मंथ्स के अंदर 117.91%, वन ईयर के अंदर 126.36%, टू ईयर के अंदर 115.02% और थ्री इयर्स का 62.40% है। ओके, डिलीवरी परसेंट की बात करेंगे तो एनएसई और बीएसई का टोटल अगर हम मैं बात करूंगा तो टोटल जो वॉल्यूम ट्रेड था एनएसई और बीएसई का मिला करके वो 98.1 मिलियन था, जिसमें से डिलीवरी उठा ली गई 33.5 मिलियन, यानी 3 करोड़ 35 लाख समथिंग समथिंग। और उसको परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो परसेंटेज ऑफ डिलीवरेबल आ रहा है 34.10%। ओके, इसके अलावा मैं आपसे बात करूंगा कुछ इसके की फाइनेंशियल्स को लेकर के, तो ध्यान से देखिए और सुनिएगा।
अब हम लोग थोड़ी सी बात करेंगे इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को लेकर के। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, प्रमोटर्स की होल्डिंग है 73 परसेंट, एफ I I's की होल्डिंग है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कलर जो है एफ I I's का है जो कि 1.6 परसेंट के साथ बने हैं। वहीं अगर हम अदर कैटेगरी के इन्वेस्टर्स की बात करें या अदर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की बात करेंगे तो अदर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स 0.9 परसेंट के साथ हैं। पब्लिक शेयर होल्डिंग की बात करेंगे तो 22.5 परसेंट और इसके अलावा कुछ एक्सेप्शनली अदर लोग हैं जो 2 परसेंट के साथ बने हुए हैं। ओके, तो यहाँ पे अगर आप देखें तो जो प्रमोटर की होल्डिंग है, क्या उसमें से कोई परसेंट लॉक है, क्या गिरवी है, उसको भी यहाँ पे बताना चाहूँगा। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे दिसंबर 2020 के क्वार्टर का डेटा अवेलेबल करा दिया गया है, तो यहाँ पे थोड़ी चीज़ें ज़्यादा क्लियर आपको दिखेंगी। सितंबर 2020 में 71.8 परसेंट की प्रमोटर स्टेक थी, जो कि दिसंबर 2020 आते आते 73 परसेंट हो जाती है बढ़ करके। देखिए, आपने देख लिया, यहाँ पे प्रमोटर की स्टेक बढ़ा ली गई है और गिरवी नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ना लॉकिंग है ना गिरवी है, जो कि बहुत अच्छी बात है। एफ I I's यहाँ पे अभी भी 1.6 के साथ बिल्कुल पूरी अपनी कंटेंट का पूरे स्टेक के साथ बने हैं। डी I I's यहाँ पे 0.9 0.9 परसेंट के साथ बने हैं। पब्लिक शेयर होल्डिंग यहाँ पे हालांकि घट गई है, 25.6 परसेंट थी और यहाँ 22.5 परसेंट हो गई, और यहाँ अदर कैटेगरी वाले थे ही नहीं और यहाँ 2 परसेंट के साथ बढ़ गए। तो पब्लिक शेयर होल्डिंग जहाँ पे गिर जाइए, कम हो रही है, तो समझ लेना वहाँ पे कहीं ना कहीं वो स्टॉक जो है फंडामेंटली स्ट्रांग होगा, क्योंकि पब्लिक शेयर होल्डिंग वहाँ गिरती इसीलिए क्योंकि पब्लिक को पता ही नहीं होता उसके बारे में। और जहाँ पब्लिक स्टेक होल्डिंग आंख बंद करके अंधाधुंध बढ़ती है, वहाँ समझ लो पब्लिक को पता नहीं होता, इसलिए वहाँ ज़्यादा बाइंग हो जाती है, तो उनकी स्टेक बढ़ जाती है। ओके, तो ये आप देख सकते हैं, ये इसके फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग है, काफ़ी मजबूत है, इसके अंदर दम है, छोटा सा शेयर है, डिविडेंड भी प्रोवाइड करता है, तो इसके अंदर क्वालिटी है और कम प्राइस में मिल रहा है। तो definitely eighteen of January is very important date for this. क्यों? क्योंकि एटीन्थ ऑफ जनवरी 2021 को इसका रिजल्ट आ रहा है, तो आपको बहुत ही अलर्ट रहना होगा और इसके अंदर ज़बरदस्त तरीके से तेज़ी आने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि अभी इस स्टॉक का जो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स है 70 के अबव है, 74 के आसपास है आई थिंक सो। ठीक है, तो डेफिनेटली यहाँ पे अभी ये प्रॉफिट बुकिंग का टाइम चल रहा है, डेफिनेटली इसके अंदर अभी कंसोलिडेशन करेक्शन का टाइम चल रहा है। बेसिकली मैंने आपको बताया भी था कि ये करेक्शन पॉसिबल है और हो भी रहा, लेकिन एटीन्थ ऑफ जनवरी के सब कुछ सिचुएशन अगर अच्छी रहती है तो डेफिनेटली इसके अंदर ज़बरदस्त तरीके से मोमेंटम आएगा, ज़बरदस्त तरीके से। अब क्वार्टरली और देख लेते हैं आइए रिजल्ट पीछे के कि किस तरीके का इसका आउटकम रहा है लास्ट के एक दो क्वार्टर्स का।
तो फाइनेंशियल रिजल्ट्स में सिर्फ मैं आपको सितंबर क्वार्टर और जून क्वार्टर की बात करूंगा और दिसंबर क्वार्टर का डेटा एटीन्थ ऑफ जनवरी को अपलोड हो जाएगा, कंपनी की तरफ से डिस्क्लोज कर दिया जाएगा। मैं सिर्फ दो पॉइंट्स की बात करूंगा, top line and bottom line, यानी total revenue and net profit after tax. सितंबर 2020 क्वार्टर में देखें तो टोटल रेवेन्यू इनका निकल के आता है one thousand one hundred seventeen point seventy one, one thousand one hundred seventy seven point five crore, जबकि जून 2020 यानी एक एक क्वार्टर पीछे जाएं, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो 714 करोड़ हुआ करता था, यानी जून 2020। वही सितंबर 2019 में देखेंगे तो थोड़ा यहाँ पे ज़्यादा था, 1346.5 करोड़। अब बॉटम लाइन की बात करें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की तो 138.3 करोड़ था सितंबर 2020 के अंदर। वहीं जून 2020 में 13 पॉइंट, नहीं नहीं नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में बात करूंगा, ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स है। ओके, तो अगर हम पीएटी की बात करें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की तो सितंबर 2020 में 105.7 करोड़, जबकि जून 2020 में 10.1 करोड़, जबकि सितंबर 2019 के अंदर देखें तो वन थर्टी नाइन पॉइंट, हाँ जी, 139.8 करोड़। ओके, अच्छा, इसी चीज़ को अगर आपको ग्राफिकली समझाना हो तो थोड़ा सा मेरे लिए और आसान हो जाएगा। आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे ग्राफ दिख रहा होगा, ये आप देखें तो ये जो है, ये जो आपको बार दिख रहा है ये 105.69 करोड़ को रिप्रेजेंट कर रहा है, जो कि सितंबर 2020 क्वार्टर का डेटा है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है। वही जून के अंदर पी, पी ए टी देखेंगे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स तो इनका निकल के आया था 10.11 करोड़। ओके, वही अगर आप सितंबर 2019 की बात करेंगे तो 139.81 करोड़। तो आप देखें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस के अंदर थोड़ी सी गिरावट है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो इसको ज़बरदस्त तरीके से उछाल है। तो अगला जो कॉलम यहाँ बनने जा रहा है वो है दिसंबर 2020 का। तो देखते हैं कि उसके अंदर प्रॉफिट इस, इस कॉलम से अगर ऊपर चला जाता है तो डेफिनेटली आपको ये शेयर 20 से ऊपर चला जा, ऊपर ही मिलेगा आपको। ओके, तो अब यहाँ पे अब आप पूछ सकते हैं, आप लोगों ने इस क्वेश्चन भी पूछा था कि क्या करूँ, होल्ड करूँ कि सेल कर दूँ, तो आपकी मर्जी है। आप अगर शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए बने हो, अगर आपके अंदर प्रॉफिट हो रहा है आपका तो आप निकल के बाहर हो जाइए, अदरवाइज आप लॉन्ग टाइम के लिए बने हैं तो आप आंख बंद करके बने रहिए। फंडामेंटली स्ट्रांग है और ये ज़बरदस्त तरीके से डिविडेंड भी देता है और रिजल्ट्स भी अच्छे दे रहा है। ओके, तो बस यहीं तक मैं ख़त्म करना चाहूँगा। I would like to terminate my talk right here. I hope कि आपको थोड़ा सा इसके ऊपर क्लैरिटी मिल गई होगी। तो एटीन्थ ऑफ जनवरी को आपको नज़र बना के रखना होगा, आपको अपडेट मिलेगी, आपको बस कनेक्टेड रहना होगा इस चैनल से। अगर आपको Demat या trading account ओपन कराना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिए आपको एक लिंक मिलेगा, उसे क्लिक करके आप स्टॉक के अंदर अकाउंट ओपन करा सकते हैं। See you guys next time, till then take care of yourself, thank you.